नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से teaching wallah पर। मेरा नाम कमलदीप सिंह है और एक बार हम फिर से आपके सामने हैं एक इंपॉर्टेंट वीडियो लेकर। आज के इस वीडियो में मैं आप सभी को बताऊंगा बिहार शिक्षक भर्ती जो TRE 2.0 के रिजल्ट्स डिक्लेयर हुए हैं उनका एक ओवरव्यू आपको दूंगा, साथ के साथ में कि आपको नियुक्ति कब तक मिल सकती है इस चीज के ऊपर भी हम डिस्कशन यहां पर करने वाले हैं। तो यहां पर अगर आप ध्यान से देखें कि मध्य और माध्यमिक के नौ विषयों में से 18,642 छात्र जो हैं यहां पर सफल हुए हैं टोटल, ठीक है। लेकिन अगर हम पिछले साल के कंपैरिजन में देखें या TRE 1.0 के कंपैरिजन में देखें तो यहां पर जो कट ऑफ इस बार रही है वो थोड़ी सी ज्यादा रही है पिछले एग्जाम के कंपैरिजन में, ठीक है। अब इसके रीजन जो है जो अलग-अलग बताए गए हैं उनके ऊपर भी आज मैं चर्चा करूंगा कि क्या रीजन रहा कि कट ऑफ आपकी इतनी ज्यादा गई, ठीक है। तो सबसे पहले दूसरे चरण की शिक्षक भर्ती परीक्षा में बीपीएससी ने शनिवार को, ठीक है, नौ विषयों के परिणाम जारी करे। इसके बाद जो है संडे को भी रिजल्ट जारी करे गए आपके, ठीक है। तो सैटरडे एंड संडे अगर मैं बात करता हूं तो सैटरडे को जो रिजल्ट जारी किए गए थे वो 18,642 रिजल्ट्स थे आपके। इसके बाद आपका संडे को भी आपका रिजल्ट जारी किया गया आपका, ठीक है। तो आपने देखा कि इन दोनों दिनों में काफी विषयों के जो रिजल्ट हैं वो जारी कर दिए गए हैं। साथ के साथ आज भी कुछ रिजल्ट्स आने के चांसेस हैं, ठीक है, और कल भी आपके कुछ रिजल्ट्स आने के चांसेस हैं। जो बचे हुए रिजल्ट हैं वो कल तक या परसों तक वो आपके निपटा देंगे, ठीक है। अब सवाल ये उठता है कि हर एग्जाम में कट ऑफ थोड़ी ज्यादा देखने के लिए हमें मिली है, ठीक है। अगर हम बात करते हैं तो, तो किस विषय में कितने अभ्यर्थी पास हुए हैं एक बार हम ये भी और अभी देख लेते हैं। तो आपके ललित कला में 276 लोग पास किए हैं, अरबी में 106, हिंदी में 4653 लोग पास हुए हैं, म्यूजिक में 1061, संस्कृत में 1672, ठीक है। साथ के साथ 6 और 8वीं की बात कर लेते हैं, 6 और 6 टू 8 क्लास के लिए संस्कृत में 1634, हिंदी में 3451, उर्दू में 1551 और अंग्रेजी में 4238 छात्र यहाँ पर उत्तीर्ण हुए हैं यहाँ पर, ठीक है। अगर हम बात करते हैं कि विज्ञान और गणित में मेधा की कड़ी प्रतिस्पर्धा यहाँ पर रही है और गणित विज्ञान में यहाँ पर जो कट ऑफ हमें देखने के लिए मिली है वो पिछली बार से ज्यादा ही देखने के लिए हमें मिली है यहाँ पर, ठीक है। तो शिक्षक नियुक्ति के दूसरे चरण में विज्ञान और की मेधा की कड़ी प्रतिस्पर्धा रही, इनके न्यूनतम कट ऑफ 80 के आसपास यहाँ पर रहा। इसकी बड़ी वजह है बाहर के अलावा अभ्यर्थियों को संख्या में बढ़ाया जाना, यानी कि जो अभ्यर्थियों को बढ़ावा दिया गया है बाहर के अभ्यर्थियों को, उसका इसका एक बड़ा रीजन यहाँ पर माना जा रहा है, ठीक है। दूसरी चीज है, अगर नियुक्ति की बात कर लेते हैं तो नियुक्ति को लेकर इन्होंने जानकारी यहां पर दी है कि वेबसाइट पर इन्होंने जो है नौ विषयों के रिजल्ट के साथ जिले की आवंटन सूची भी जारी कर दी है, यानी कि किसको कौन सा जिला मिला है, जिला आवंटन भी वहां पर सूची जारी कर दी गई है आपकी वेबसाइट पर। अब जब जिला आवंटन की सूची जारी हो गई है तो सवाल ये उठता है आपका, ठीक है, कि आपका जो नियुक्ति है वो कब तक आपको कंप्लीट करा दिया जाएगा। अगर मैं टीआरई 1.0 की बात करता हूं तो जिस स्पीड से काम हुआ है टीआरई 2.0 में, 1.0 में, तो विद इन अ मंथ आपको नियुक्ति वहां पर दे दी गई है काउंसलिंग कराने के बाद में। तो जनवरी का जो महीना है, तो जनवरी के महीने में एक्सपेक्टेड है आपको कंप्लीट प्रोसेस निपटा दी जाएगी, ठीक है। तो जनवरी का महीना एक ऐसा महीना होगा कि आपकी जो नियुक्ति है वो आपकी जनवरी के महीने में निपटा दी जाएगी, क्योंकि अभी अतुल प्रसाद जी ने एक और बयान यहां पर दिया है। अतुल प्रसाद जी ने बोला है कि जो टीआरई 3.0 की परीक्षा है, ठीक है, एक और बयान आया है कि टीआरई की 3.0 की जो परीक्षा है वो भी बहुत जल्द ही कंडक्ट कराई जाएगी। आपकी 3.0 की जो परीक्षा है वो भी आपकी अगस्त से पहले ही उन्होंने निपटाने की बात करी है। तो अगर टीआरई 3.0 अगस्त से पहले ही वो निपटाने की बात कर रहे हैं तो जनवरी के महीने में नियुक्ति प्रोसेस को कंप्लीट कर लेंगे, ताकि जो उनके पास बचे महीने में हैं उनके वो आगे आने वाले एग्जाम के लिए प्रिपरेशन वहां पे करवा सकें। तो सवाल यही है कि जो लोग सेलेक्ट हो गए हैं या जिन लोगों ने क्वालिफाई कर लिया है वो काउंसलिंग के लिए जाएंगे और काउंसलिंग के तुरंत बाद नियुक्ति का जो प्रोसेस है वो कंप्लीट वहां पे कराया जाएगा। यानी कि अगर हम बात करते हैं तो जनवरी के महीने में जो टीआरई 2.0 है इसका नियुक्ति प्रयास प्रक्रिया समाप्त करा दिया जाएगा, जिसके बाद वो टीआरई 3.0 पर आगे काम करेंगे, ठीक है। तो काफी स्पीड से चीजें चल रही हैं, वैकेंसी पे वैकेंसी बिहार में निकाली जा रही हैं। तो आप सभी के पास एक सुनहरा अवसर है, इस मौके को भुनाइए एग्जाम में क्वालिफाई करने का, ठीक है। चलिएगा, तो अपने सपनों को उड़ान दीजिए, जुड़िए Teaching Wallah के साथ। So all the best. I think information आप सभी के लिए यूजफुल रही होगी। तो मुलाकात होगी आपसे अगली क्लास में, तब तक के लिए गाइस ख्याल रखिए अपना। Take care, thank you, bye bye and जय हिंद, नमस्कार।